दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं आरपीएफ कांस्टेबल और जो एसआई की भी भर्ती आई है उसके बेस्ट बुक के बारे में जो अभी वर्तमान में चल रही है और काफ़ी अच्छी बुक है। यहाँ पर आप देखोगे कि सभी एकदम मानो कि चैप्टर वाइज चीज़ों को दिया गया है। टीसीएस पैटर्न का पूरा आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। सामान्य अध्ययन है, चक्षु प्रकाशन की बुक रहेगा। इसमें देखोगे आपकी मल्टीपल टाइप का, जैसे एएलपी टेक्नीशियन का टीयर वन टीयर टू का पूरा दिया गया है और एनटीपीसी सीबीटी वन सीबीटी टू का, ग्रुप डी का देखोगे तो ग्रुप डी का भी जो पेपर हुआ था पिछले ईयर में उसका भी पेपर वगैरह सब कुछ यहाँ पर पूरा व्याख्यात्मक हल सहित दिया गया है। और यह पुस्तक की अगर मैं बात करता हूँ तो हर हाल में अन्य पुस्तकों से श्रेष्ठ है। तो इस पुस्तक को आप एक बार चेकआउट कर सकते हो और काफ़ी अच्छा यहाँ पर बुक आपको मिल जाएगी। उनहत्तर सौ प्लस यहाँ पर आपको देखोगे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन दिए गए हैं। पूरा टीसीएस पैटर्न में जो पेपर हुआ था आपका पिछले सालों में, उसका आपको पूरा जो है तो पैटर्न में मिल जाएगा। लेटेस्ट यहाँ पर चैप्टर वाइज चीज़ों को दिया गया है, तो इसको इस बुक को ये बहुत ही बेस्ट बुक है। आप आपको ये प्रैक्टिस बुक भी चाहिए तो प्रैक्टिस बुक भी चक्षु प्रकाशन का आता है, जिसमें आप यहाँ पर देख सकते हो स्क्रीन में कि कांस्टेबल का भी यहाँ पर दिया गया है ऑफिशियल मतलब पूरा पैटर्न के हिसाब से। और आरपीएफ के बारे में यहाँ पर एसआई का भी Railway मैथ चैप्टर वाइज सभी का अगर आप देखोगे तो मैथ रीजनिंग और जीके का मैथ और साइंस यहाँ पर पूरा दिया गया है। तो इसको आप अगर जो है तो देख के खरीद सकते हो, बहुत ही बेस्ट बुक यहाँ पर आपको साबित होने वाली है। आज दोस्तों हम जिस वैकेंसी के बारे में बात करना चाहते हैं, सबसे पहले तो आपको सभी भाइयों जो जिसने वीडियो देख रहे हैं उनके लिए धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने ये वीडियो देखा, प्लस आपको इससे एक सरकारी नौकरी आज से आप अगर ये प्रण ले लेते हो तो ये एक ऐसी भर्ती है जो आने वाले दिनों में आपको एक सरकारी नौकरी और बेरोजगारी का जो आपके पास एक माथा में लगा हुआ है कि आप बेरोजगार हो, ये है वो पचास टाइप चीज़ें हैं, तो आप आज से इस चीज़ को अगर आप ठान लेते हो तो आने वाले दो से तीन महीने के अंदर अंदर आप एक गवर्नमेंट सर्वेंट या गवर्नमेंट एम्प्लॉय बन जाओगे और बहुत ही आसानी से बनोगे। इसका मैं पूरा यहाँ पर आपको बताने वाला हूँ। देखिए ये जो भर्ती है दोस्तों ये बहुत ही अच्छी भर्ती है और दसवीं पास से केवल इसमें लिया जाता है। तो इसमें जो भी चीज़ें हैं मैं आपको जो लास्ट वैकेंसी आई थी उसके बारे में थोड़ा बता दूं कि लास्ट भर्ती ये कब आई थी। तो आप देख सकते हो कि जो लास्ट रिक्रूटमेंट आई थी ये सेवन्थ पे लेवल की लेवल वन की भर्ती रहती है। तो ये 2019 में ये भर्ती आई हुई थी, मतलब जो फॉर्म भराना स्टार्ट हुआ था तो आप देख सकते हो कि बारह मार्च सॉरी बारह मार्च से ही फॉर्म भरना स्टार्ट हुआ था 2019 में और 12 अप्रैल तक लगभग एक महीने का टाइम यहाँ पर फॉर्म भरने के लिए आपको दिया जाएगा। इसके बाद आपका जो पेपर हुआ था यहाँ पर, तो देख सकते हो कि इसका जो पेपर हुआ था वो सितंबर अक्टूबर 2019 में ही हो गया था। और इस भर्ती की मैं बात करूँ तो इस पोस्ट का क्या नाम है, तो ये लेवल वन की होता है जिसको Railway में ग्रुप डी के नाम से भी जाना जाता है। आज जो भाई इसमें काम कर रहे हैं वो काफ़ी ज़्यादा खुश हैं, प्लस यहाँ पर चालीस से पचास हज़ार सैलरी वो उठा रहे हैं। लगभग जो 2019 में भर्ती आई थी, आज अगर आप बात करोगे जो वहाँ पर सिलेक्टेड हैं तो उनकी बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो उनका पचास हज़ार सैलरी यहाँ पर हर महीने अभी क्रेडिट हो रहा है, वो भी दसवीं पास से केवल यहाँ पर भर्ती होती है। और यहाँ पर आप देखोगे कि बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर दी गई है। मैं आपको एक एक करके बता देता हूँ कि जो लास्ट भर्ती आई थी तो कितनी भर पोस्ट में भर्ती किया गया था, क्योंकि ये लेवल वन की भर्ती है, ग्रुप डी की भर्ती है, तो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर पोस्ट भी खाली रहता है। तो यहाँ पर अगर मैं बताना चाहूँ तो आप यहाँ पर एक चीज़ नोटिस करके देख सकते हो कि जो टोटल पोस्ट थी यहाँ पर तो एक लाख तीन हज़ार सात सौ उनहत्तर पोस्ट यहाँ पर आई थी। यानी मान सकते हो कि एक लाख पद अच्छे खासे पद होते हैं, क्योंकि अभी देखोगे तो पाँच साल हो चुका है, तो पाँच साल में आपकी जो भर्ती है काफ़ी ज़्यादा रिटायरमेंट के बाद आप ये उम्मीद कर सकते हो कि कम से कम पचास हज़ार से ऊपर और लगभग लगभग एक लाख के आसपास ही नई भर्ती जो है तो आने वाली है। वो कब आएगी इसके मैं आगे बताने वाला हूँ आपको। अब यहाँ पर देखोगे तो ये भी दिया गया था कि कौन कौन से पोस्ट में भर्ती आई, जिसमें आप देखोगे पॉइंट्समैन का चौदह हज़ार आठ सौ सत्तर का पोस्ट था, असिस्टेंट ब्रिज के लिए जो ब्रिज वगैरह बनाता है उसमें नौ सौ तेरह पोस्ट था, और ट्रैक मेंटेनर का यहाँ पर चालीस हज़ार पोस्ट में भर्ती आया हुआ था। तो इस तरह से यहाँ पर टोटल छप्पन हज़ार पाँच सौ चार भर्ती हो गया था। बाकी यहाँ पर और जो भर्ती है वो अलग अलग पोस्टों के लिए निकाली गई थी। अब यहाँ पर देखोगे तो पूरा एक एक चीज़ यहाँ पर हम लोग समझ लेते हैं। जो भी ये भर्ती है काफ़ी अच्छी पोस्ट यहाँ पर भर्ती निकाली गई थी, और इस भर्ती के लिए दोस्तों बहुत सारे लोग इंतजार करते हैं। मेडिकल स्टैंडर्ड यहाँ पर देख सकते हो कि मेडिकल में यहाँ पर ज़्यादा कोई इशू नहीं रहता है, मेडिकल आसानी से यहाँ पर सभी लोग यहाँ पर पास कर जाते हैं। थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं तो जो फॉर्म कौन कौन भर सकता है यहाँ पर, तो जो इंडिया के रहने वाले हैं, नेपाल के रहने वाले हैं, भूटान के रहने वाले हैं, वो सभी इस फॉर्म को जो है तो भर सकते हैं। बाकी यहाँ पर देखोगे कि एज कितना लेता है, मेन मैटर वही है, क्योंकि आप देखोगे कि बहुत सारे जो जैसे होता है कि जैसे पुलिस वगैरह में देखोगे तो अठारह से पच्चीस साल, अठारह से तीस साल, बहुत ही ऐसा होता है कि अठारह से तीस साल ले लिया, लेकिन यहाँ पर आपको अठारह से लेके तैंतीस साल तक जो जनरल कैंडिडेट है, जो जनरल कैटेगरी के हैं, उनको मिलेगा। बाकी जो रिजर्वेशन जिनको मिलता है उनको यहाँ पर तैंतीस में आप पाँच प्लस कर लीजिए जो है तो एस टी एस सी और बाकी ओ बी सी का तीन साल यहाँ पर आप प्लस करके चल सकते हो। तो इस तरह से यहाँ पर देख सकते हो कि अच्छी खासी यहाँ पर भर्ती भी आएगी और एज भी दिया गया है। बहुत सारे भाइयों को जॉब होता है सपना, किसी कारणवश वो नहीं कर पाते हैं, लेकिन आपको मौका मिलता है। तो अगर आप प्राइवेट जॉब भी कर रहे हो तो आप इस पर एक बार ट्राई कर लेना। काफ़ी आसान इसका सिलेबस रहता है, सिलेबस मैं आपको थोड़ा सा दिखा दूंगा। बाकी अगर आप लोग कमेंट्स करते हो तो इसका सेपरेट का सिलेबस वीडियो एक बना दूंगा। एग्जामिनेशन फ़ी देखोगे तो एग्जामिनेशन फ़ी आपका यहाँ पर पाँच सौ रुपये शुरू में लगेगा, लेकिन ये जब से ये किसके लिए है तो ये जो यहाँ पर देखोगे कि पाँच सौ जो लगेगा, जिसमें आपका चार सौ रुपये जब आप पेपर दोगे, कंप्यूटर बेस्ड पेपर होने के बाद आपका चार सौ रुपये खाते में आपके आ जाएगा। यानी जो आप खाता नंबर दोगे फॉर्म भरते समय, उसी खाता नंबर में ये जो पैसा है चार सौ वापस आ जाएगा जब आप पेपर दे दोगे तब। तो ये जो है तो जनरल ई डब्ल्यू एस के लिए और ओ बी सी की बात की जा रही है। बाकी यहाँ पर ढाई सौ रुपये लग रहा है किसके लिए, एस टी एस सी के लिए है, महिलाओं के लिए है, जिसमें आपका यहाँ पर पैसा वापस दो सौ पचास आ जाएगा जब आप पेपर दे दोगे तब।
बाकी यहाँ पर जो चीज़ दी गई है तो इस तरह से जो नोटिफिकेशन पूरा निकाला गया था। और मैं आपको यहाँ पर एक चीज़ और दिखा देता हूँ थोड़ा सा जो है, तो इसमें देखोगे कि ये जो चीज़ एक बार क्लियर कर देता हूँ कि सिलेबस इसमें आखिर क्या रहता है, क्योंकि सिलेबस भी बहुत ज़रूरी है कि सिलेबस आखिर क्या पूछा जाता है, तो क्या आप पेपर निकाल सकते हो या नहीं निकाल सकते हो, वो भी बहुत ही मैटर करने वाला है, क्योंकि इसका सिलेबस काफ़ी आसान होता है। बहुत सारे लोग यहाँ पर जो पेपर दिए थे पिछले साल उनको मालूम हो कितने कम नंबर में यहाँ पर सिलेक्शन हुआ था। देखिए यहाँ पर मैं सिलेबस की बात करूँ तो रिक्रूटमेंट प्रोसेस में देखोगे आप जो 2019 के बारे में बताया गया है कि only single online application है to submitted by the candidate RRB जो भी है ये चीज़ अलग चीज़ है। तो थोड़ा सा नीचे आता है कंप्यूटर बेस्ड है। देखिए आपका जो पेपर होगा दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि ये कंप्यूटर में होने वाला है, तो आपको क्या करना है कि कंप्यूटर में एग्जाम देने की थोड़ी सी प्रैक्टिस करके अभी से रखना है, क्योंकि अभी आपके पास जो भी तीन से चार महीने बचे हुए हैं उसमें आपको टाइम पास नहीं करना है और ज़्यादा सोचना या और भी एग्जाम की अगर आप तैयारी कर रहे हो तो आप उसको स्किप भी कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पर आपका सिलेक्शन का चांस काफ़ी ज़्यादा है, पोस्ट भी काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर आती है और काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर सिलेबस भी अच्छा खासा आपसे मिलता जुलता है, जो कि नाइन्थ और टेंथ में आप लगभग लगभग जिस चीज़ को पढ़ते हो वही चीज़ यहाँ पर डिटो पूछा जाता है। ना तो इंग्लिश रहती है, ना तो इसमें कोई ज़्यादा यहाँ पर आपको अदर सब्जेक्ट, ना तो कंप्यूटर वगैरह से कुछ देखने को मिलेगा नहीं आपको। देखिए सिलेबस यहाँ पर क्या होता है कि नब्बे मिनट का आपका पेपर दिया जाएगा, जिसमें आपको जनरल साइंस का 25 क्वेश्चन रहेगा, मैथमेटिक्स का 25 नंबर रहेगा और रीजनिंग का आपका 30 नंबर, और जीके की बात करूँ और करंट अफेयर्स का इसमें 20 नंबर का ये चीज़ पूछा जाएगा। अब देखोगे तो टोटल आपका जो नंबर ऑफ क्वेश्चन हो जाएंगे वो 100 हो जाएंगे, जिसमें आप अगर आपको देखिए जो you are category के हैं उनके लिए मैं बात करूं तो अगर आप यहाँ पर पैंसठ से सत्तर के बीच में अगर नंबर ला देते हो तो आपका सिलेक्शन यहाँ पर कोई नहीं रोक सकता है, क्योंकि यहाँ पर देखोगे तो कट ऑफ आप पिछले साल के देख लेना, मैं आपको एक वीडियो बना के दे दूंगा जिसमें आप कट ऑफ देखोगे तो 50 से 55 नंबर में यहाँ पर सिलेक्शन हुआ है, क्योंकि यहाँ पर आरआरबी बाय सिलेक्शन होता है तो सिलेक्शन काफ़ी आसानी से यहाँ पर हो जाता है, डिपेंड करता है कि आप कौन से आरआरबी से फॉर्म भरे हुए हो। अब देखिए सिलेबस तो काफ़ी आसान है, जो आप नाइन्थ और टेंथ में पढ़ते हो इससे ज़्यादा यहाँ पर कुछ भी लेवल नहीं है और 90 मिनट का आपका पेपर होगा। तो देखिए इसका जो यहाँ पर डिटेल सिलेबस भी दिया गया है, आप इसको देख लेना, आराम से स्क्रीनशॉट ले सकते हो। बाकी ये फिजिकल है तो फिजिकल काफ़ी आसान रहता है, 35 किलो का वजन आपको उठा के जो है तो दौड़ना ए, मतलब चलना होता है 100 मीटर आपको 2 मिनट के अंदर। तो ये चीज़ यहाँ पर दिया गया, बाकी यहाँ पर कुछ नहीं है। तो यही चीज़ नॉर्मलाइजेशन के बारे में बताया गया। तो फाइनली यही चीज़ बोलूँगा कि आप देखिए ये जो वैकेंसी है वो कब तक आ सकती है, तो अभी आप देखोगे जो Railway के कैलेंडर में है वो इसको इस चीज़ को अपडेट किया गया है। तो आप देखोगे कि सितंबर और अक्टूबर में, थोड़ा सा इसको मैं एक बार कंफर्म कर लेता हूँ देख कर, उसके हिसाब से मैं आपको बता देता हूँ। तो ये जो दोस्तों कैलेंडर है, कैलेंडर के हिसाब से क्योंकि कैलेंडर अपडेट हो चुका है आप देखोगे तो ये जो लेवल वन की जो भर्ती है वो अक्टूबर से लेकर दिसंबर के बीच में बोला जा रहा है कि ये भर्ती आएगी।
तो अभी अगर आप मान के चलो कि मई चल रहा है तो मई के बाद आपका मान लीजिए कि जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर और अक्टूबर, नवंबर, सॉरी यहाँ पर अक्टूबर ही है, थोड़ा सा इसको अच्छे से आप देख लीजिए तो अक्टूबर है, मतलब मई चल रहा है तो जून, जुलाई, अगस्त और सितंबर, यानी आपके पास चार महीने बचे हुए हैं। क्योंकि जब इसका चार महीने ये बहुत ही ज़्यादा है आपकी तैयारी के लिए, क्योंकि नाइन्थ टेंथ का सिलेबस है। तो आप देखिए अभी बहुत से लोग क्या गलती इसमें कर सकते हैं, बहुत से लोग का क्या है कि सर्टिफिकेट नहीं बना हुआ होता है, वो चीज़ बनवा लो आप अभी। ई डब्ल्यू एस जिनका नहीं बना है वो भी ई डब्ल्यू एस बनवा लीजिए अभी, आपके पास चार महीने का टाइम है। इसका सिलेबस आपको मैंने दिखा ही दिया है, इसको आप डिटेल सिलेबस में वीडियो बना दूंगा।